सबसे पहले खबरे देखने के लिए TDC News को सबस्क्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना न भूले नमस्कार दोस्तों मैं प्रशान्त राय और आप देख रहे हैं TDC News आज आपको कराते हैं प्रकृती के कुछ और दुरलब रंगों के दर्शन सुबह के कोहरे में देहरादून शहर का ये नजारा सर्दियों का नहीं अगस्त महीने का है भारी बारिश के बाद घाटी शेत्रों में कुद्रत के ऐसे दुरलब नजारे देखने को मिल जाते हैं और आपको प्रकृती के इसी दुरलब रंग से हमरूबरू करा रहे हैं चारों और कोहरे की घनी चादर में लिप्टी जिन्दगी की रफ्तार थोड़ी धीमी होती है दरसल पहाडी शेत्रों में बरसात के समय उपरी गर्म हवा नीचे की ठंडी हवा को जमीन के पास रखती है ऐसा कोहरा सुबह के समय होता है सुरज निकलने के बाद ठंडी हवा गर्म होती है और उपर उठती है इसके बाद से कोहरा चटना शुरू हो जाता है ये तो है इस कोहरे का विज्ञान, लेकिन विज्ञान से इतर इस नजारे को देखना अदभुत आनन देता है, सावन की बूंदों और धर्ती की हर्याली से रंगी कुदरत का नजारा इस कोहरे की चादर में और मनमुहक हो जाता है तो दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही, आगे मिलते हैं कुछ और ऐसे ही खुबसूरत वीडियो के साथ, कुछ और नई जानकारियों के साथ